जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya classes. आज का हमारा Topic है BA program third year 5thsemester के economics से संबंधित। आपकी बहुत सारी फरमाइशों के बाद ये वीडियो जल्दी लेके आया गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को एक से दो बार आप अगर देखोगे तो आपके 20 नंबर पक्के हो जाएंगे। इसमें मैंने काफ़ी आसान शब्दों में इसमें समझाने की कोशिश की गई है, तो आइए शुरू करते हैं। इससे पहले एक और BA program third year 5th semester economics की एक वीडियो आ चुकी है, अगर अभी तक आपने वो नहीं देखी है तो जाइए और उसको वॉच कीजिए। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। आइए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा Topic है BA Programme का economics का, और Topic है हमारा जनसंख्या और आर्थिक विकास। ये काफ़ी वैसे तो सरल Topic है, आप चाहो तो इसे अपने शब्दों में भी लिख सकते हो, फिर भी इस पे आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि हम क्या-क्या पॉइंट इसमें बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जनसंख्या की। जनसंख्या क्या होता है और जनसंख्या किस प्रकार से आर्थिक विकास को प्रभावित करती है। जी हाँ, क्या जनसंख्या एक समस्या है या जनसंख्या होना एक समाधान है? आज इन दोनों के ऊपर हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे जनसंख्या का अर्थ जानना है कि जनसंख्या किसे कहा जाता है। हम सभी जानते हैं कि एक निश्चित क्षेत्र पर लोगों के समूह को जनसंख्या कहा जाता है। जी हाँ, मैं फिर से बताता हूँ, एक निश्चित क्षेत्र पर रहने वाले लोगों के समूह को जनसंख्या के नाम से जाना जाता है। अब ये तो आपको पता है कि जनसंख्या क्या होती है। आपने ये ही सुना होगा कि जनसंख्या से समस्याएं उत्पन्न होती है, लेकिन उसका कुछ समाधान भी होता है और उसका उससे आर्थिक विकास भी इफेक्ट होता है। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमें पता है कि जनसंख्या कहा जाता है एक, एक निश्चित क्षेत्र पर रहने वाले लोगों के समूह को जनसंख्या कहा जाता है। जनसंख्या के साथ साथ हमें दो चीजों को जानना अति आवश्यक है, एक है महान विभाजन, एक है जनसंख्या विस्फोट। महान विभाजन ये सिर्फ एक economics और एक किताबी शब्द है। भारत की जनसंख्या 1921 के बाद, सन 1921 के बाद भारत की जनसंख्या काफी तेजी से वृद्धि हुई है। इसलिए सन 1921 के बाद के समय को भारत में महान विभाजन, जनसंख्या विभाजन के नाम से जाना जाता है। और जनसंख्या विस्फोट का अर्थ होता है जब एक क्षेत्र में जन्म दर और मृत्यु दर का जो अंतर सबसे अधिक हो जाता है। उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ, सपोज करो कि अगर 100 बच्चे आज के दिन पैदा हुए हैं और पांच बच्चे, पांच व्यक्ति एक्सपायर हुए हैं, तो एक्सपायर हुए हैं सिर्फ 5 और पैदा हुए हैं 100। कल के दिन अगर 120 बच्चे पैदा होते हैं और एक्सपायर सिर्फ 5 ही बच्चे होते हैं या फिर 5 आदमी एक्सपायर होते हैं, तो ये अंतर धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है।
है ना। तो इसी को ही जनसंख्या विस्फोट के नाम से जानते हैं। अब हम बात करते हैं, मेन आपके Topic पे आते हैं कि भारत में जनसंख्या वृद्धि के कारण क्या है। वैसे तो आप अपने शब्दों में काफ़ी आसानी से इस Topic को लिख सकते हो, फिर भी यहाँ पे कुछ पॉइंट हैं। जैसे पहला पॉइंट है जनसंख्या वृद्धि के कुछ कारण हैं, जैसे आर्थिक कारण है, सामाजिक कारण है, धार्मिक कारण है और एक है प्राकृतिक कारण। अगर हम आर्थिक कारण की बात करें तो आर्थिक कारणों में सबसे पहला पॉइंट है, है निर्धनता। जी हाँ, आर्थिक कारण में जनसंख्या वृद्धि का सबसे पहला पॉइंट आता है निर्धनता। अब आप ये पूछोगे कि सर निर्धनता कैसे आर्थिक कारण हो गया और आर्थिक कारण कैसे जनसंख्या में वृद्धि करता है। इसमें हम ये लिख सकते हैं कि निर्धनता भी जनसंख्या वृद्धि होने का एक आर्थिक कारण है। इसके अंदर हमें लिखना होगा कि भाई आज के टाइम में क्या होता है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसलिए पैदा करते हैं क्योंकि उनका मानना है कि जितने ज़्यादा बच्चे पैदा होएंगे वही उनकी संपत्ति है। पुराने टाइम में भी ऐसा होता था कि ज़्यादा बच्चे पैदा करने को वो अपनी संपत्ति समझते थे, अर्थात जितने बच्चे पैदा होएंगे वो उतनी ज़्यादा इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो लोग पुराने टाइम में क्या करते थे कि अपने संतानों को ही अपनी संपत्ति समझते थे, इसलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा मतलब करते थे। तो I think ये आपको समझ में आ गया होगा कि जितने ज़्यादा बच्चे की संख्या या जितनी ज़्यादा जनसंख्या होएगी एक परिवार में, वो उतना ही ज़्यादा भाई रोजगार लाके मतलब परिवार को देता है। जैसे एक परिवार में पांच बच्चे पैदा होते हैं तो वो पांच बच्चे जब वो छोटी आयु से ही वो क-, वो कमाने शुरू कर देते हैं, इसीलिए आर्थिक कारण। इसीलिए पुराने टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करने की कोशिश की जाती थी। सेकंड पॉइंट है कृषि व्यवसाय। दूसरा आर्थिक कारण है कि भाई भारत में की आबादी का बहुत बड़ा हिस्सा आज भी गांवों में रहता है। तो गांवों में लोगों के पास खेत होते हैं और खेत होते हैं भाई मतलब किसी के पास पाँच एकड़ है, किसी के पास दस एकड़ है, किसी के पास कितने एकड़ है। तो उन खेतों में काम करने के लिए मैन पावर भी ज़रूरी है। इसीलिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करने की कोशिश करते हैं ताकि जो उनकी उनकी प्रॉपर्टी है, जो उनके के पास जो खेत हैं, वो अच्छी तरह सुचारू रूप से जोते जा सके। अगला पॉइंट है प्रति व्यक्ति आय। आज के टाइम पे आप, आप देखते होगे कि भाई किसी भी रेड लाइट पे जब आप जाते हो तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा छोटे बच्चे आते हैं और मतलब वो भीख मांगने की कोशिश करते हैं, या फिर या फिर ज़्यादा जनसंख्या का एक कारण ये भी है कि लोगों की सोच ये है कि जितने ज़्यादा बच्चे होएंगे उतने ज़्यादा ही हमारे पे इनकम का एक और साधन आ जाएगा, प्रति व्यक्ति आय उतनी ज़्यादा हो जाएगी। तो एक कारण ये भी है।
आगे अगला पॉइंट है गांवों की प्रधानता। गांवों की प्रधानता में का एक आर्थिक कारण ये भी है कि गांवों में क्या होता है, संयुक्त परिवार होता है, ज्वाइंट फैमिली होती है। आज भारत में ज़्यादातर जो जो आबादी है वो गांवों में रहती है। वहाँ पे ये होता है अगर भाई किसी परिवार के ज़्यादा सदस्य हैं तो उस फैमिली को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, उस फैमिली की ज़्यादा मतलब उस फैमिली का ज़्यादा ओहदा होता है। तो इसीलिए भी लोग ज़्यादा मतलब फेमस होने के लिए या अपनी ज़्यादा धाक जमाने के लिए भी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे करने की कोशिश करते हैं। अगला कारण है सामाजिक और धार्मिक कारण। इसमें ये बोला हुआ है विवाह की सर्वव्यापकता। जी हाँ, भारत का सामाजिक जो संरचना है वो इस प्रकार से है कि भाई सभी मतलब ये बोलते हैं कि भाई अब आपकी उम्र हो गई है, है शादी की, 21 साल हो गए, 22 साल हो गए, 25 साल हो गए। भारत में अगर किसी व्यक्ति की शादी नहीं होती तो समाज उसको काफ़ी कोसता है और उससे थोड़ा अलग होने हटने की कोशिश करता है। तो यहाँ पे ये बोला हुआ है कि भारतीय समाज ने विवाह को इस प्रकार से मतलब एक्सप्लेन किया हुआ है कि अगर कोई शादीशुदा है इट मीन्स भाई वो पूर्ण संपन्न है। तो यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि अगर आपको अपने सामाजिक जीवन अच्छे से जीना है, समाज में अपनी हैसियत को बनाना है, तो भाई आप समय रहते जो शादी की उम्र जैसे 21 साल आदमियों की है, 18 साल लड़कियों की है, जैसे ही 18 और 21 पूरी होती है परिवार क्या करता है भाई शादी कर देता है कि भाई ठीक है, माँ बाप भी ये सोचते हैं चलो हमारी इतनी संतान है, हमारे जीते जी इनकी शादी हो जाए और हम हम मतलब फ्री हो जाए। तो इसीलिए जब जल्दी शादी होएगी या जब जल्दी विवाह होगा तो ऑटोमेटिकली संतान जल्दी ही उत्पन्न होएगी। अगला है शीघ्र और बाल विवाह। आज भी देखा जाता है भारत में कि कम उम्र में और बाल विवाह कर दिया जाता है। आज भी गांव के अंदर काफ़ी बार देखा देखने को मिला है कि छोटी अवस्था में ही बच्चियों की शादी तय कर दी जाती है। ठीक है, ये तो शायद आप यार अपने शब्दों में भी उतार उतार सकते हो। अगला पॉइंट है बेटे की अभिलाषा। ये आपको सभी को पता है कि अगर किसी भी हस्बैंड वाइफ के अगर दो अगर उनके पुत्रियां हो जाती है तो वो फिर भी एक बेटे की अभिलाषा करते हैं, इसीलिए वो थर्ड भी कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या है, आज भारत का समाज इस प्रकार से जूझ रहा है कि उन सभी को चाहिए भाई एक ना एक संतान के रूप में बेटा अवश्य होना चाहिए, इसीलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे करने की कोशिश करते हैं। अगला पॉइंट है भाग्यवदिता।
भाग्यवादियाँ। भाग्यवादियाँ में ये बोला हुआ है कि भाई इनका मानना है, कुछ कुछ इंसानों या कुछ कुछ परिवार वालों की सोच ये है कि भाई देखो जो भी संतान आ रही है वो ईश्वर का वरदान है, अर्थात भाग्य से आ रही है। तो ये पुरानी सोच जिनकी भी होती है, जिनको रूढ़िवादी विचारधारा के नाम से भी जानते हैं, उनका मानना है भाई ये तो ईश्वर का ही एक वरदान है, आ रहा है तो आने दो। अगला पॉइंट है, है यहाँ पे, अगला पॉइंट है यहाँ पे निरक्षरता। यहाँ पे ये बोला हुआ है अगर लोग पढ़े लिखे नहीं हैं तो यार वो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब संतान उत्पन्न करने की कोशिश करते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पे एक और अगला पॉइंट है ज्वाइंट फैमिली। यहाँ मैं अभी आपको बता चुका हूँ कि भारत में, भारत की ज़्यादातर जो आबादी गांवों में रहती है और गांवों में क्या होता है कि संयुक्त परिवार होते हैं और संयुक्त परिवार वो ज़्यादा अच्छे सम, वो मतलब समझे जाते हैं जिसमें स, जिसमें जनसंख्या ज़्यादा हो, ताकि उनका समाज में एक रोब हो सके, एक उनकी स्थिति हो सके। तो अगर आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं कर, मतलब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, वीडियो को लाइक नहीं करा है, तो यार प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। इसके बाद क्या है, उच्च शिशु जन्म दर। भारत में क्या है, उच्च शिशु जन्म दर है। उच्च शिशु जन्म दर होती क्या है भाई, अब पहले ये आप समझ लो। उच्च शिशु जन्म दर का अर्थ होता है कि एक निश्चित समय में भारत में कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं। हाँ जी, एक हज़ार बच्चे कितने समय में पैदा हो रहे हैं, उसी को ही उच्च शिशु जन्म दर के नाम से जाना जाता है। इसके साथ साथ है महिलाओं की निम्न स्थिति। महिलाओं की निम्न स्थिति में ये है कि आज भी भारत की ज़्यादातर महिलाएं पुरुषों पर आश्रित हैं, पुरुषों के ऊपर मतलब पुरुषों के ऊपर ही डिपेंड है। तो उनका मानना होता है कि जो भी पुरुष है, उनके हस्बैंड जो भी कुछ बोलते हैं तो उन महिलाओं को मानना होता है। अर्थात यहाँ पे महिलाओं की खुद की इच्छा हो या ना हो, वो उनको संतान उत्पन्न करनी ही पड़ती है। इसी के साथ साथ अगला एक कारण है प्राकृतिक कारण। ये भी एक कारण हो सकता है भारत की जनसंख्या में। पहला कारण क्या है कि भारत की जो भूगोल पे स्थिति है ना, पृथ्वी के ऊपर भारत का जो एक स्थान है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र ऐसा क्षेत्र है जहाँ की जलवायु थोड़ी सी गर्म होती है। भारतीय जलवायु थोड़ी सी गर्म होने के कारण यहाँ की जो औरतें हैं, यहाँ की जो महिलाएं हैं, उनमें जो, जो बच्चा पैदा करने की जो क्षमता है वो और कंट्री के मुकाबले कुछ ज़्यादा है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत में गर्म जलवायु होने के कारण यहाँ की जो मीन्स बच्चा पैदा करने की जो वुमेन्स में क्षमता है वो कुछ ज़्यादा होती है। जो एक एवरेज की अगर बात करें तो वो छः से सात छः से सात बच्चे को जन्म दे सकती है भारतीय महिलाएं। अगर इसी प्रकार से अगर हम यूएसए की बात करते हैं तो एवरेज वो तीन पे आ जाते हैं। अगर इसी प्रकार से अगर हम जापान की महिलाओं की बात करते हैं तो जा, तो जापानीज जो महिला होती है वो चार से पाँच बच्चे एवरेज पैदा कर सकती है। तो ये एक प्रकार से प्राकृतिक कारण भी हो सकता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो अगले पॉइंट में है भारत में भारत में अब मृत्यु दर में कमी के कारण। भाई जब मृत्यु दर में कमी होएगी तब भी, भी तो जनसंख्या में वृद्धि होएगी। अब मृत्यु दर में कमी के कारण क्या है कि भाई महामारियों पर नियंत्रण हो गया। पहले क्या होता था, पहले महामारी होती थी, जैसे जैसे फ्लैग था, मतलब चेचक था या फिर हैजा फैलता था। आज के टाइम पे इन महामारियों पर नियंत्रण पाया जा चुका है। जैसे अभी एक महामारी और आई थी जिसका नाम था कोविड नाइन्टीन है। अब इसके ऊपर भी नियंत्रण पा, पाया गया है। अगर कोई ऐसी भी बीमारी आ जाती है तो वो जनसंख्या को कम करने की कोशिश करती है, लेकिन जब उसकी वैक्सीन बन जाती है तो उस बीमारी से जनसंख्या पे इतना इफेक्ट नहीं आता। तो अगला पॉइंट है हमारा चिकित्सक सुविधाएं। पहले क्या होता था कि चिकित्सा से संबंधित सुविधाओं का अभाव होता था। गांव में या फिर शहरों में हॉस्पिटलों की कमी होती थी, डॉक्टरों की कमी होती थी, उनसे संबंधित उपकरणों की कमी होती थी। आज हर एक गांव में, शहरों में जगह जगह डॉक्टर और इन सुविधाओं की पूरी उपलब्धता है। इसी के साथ साथ प्रसूति घर है, मैटरनिटी होम। आज भारत में जगह जगह पे प्रसूति होम या फिर या फिर मैटर मैटरनिटी हाउसेस का निर्माण किया गया है, ताकि ईज़िली कोई भी महिला वहाँ पे जाके बच्चे को जन्म दे सके। अगला पॉइंट है अकालों पर नियंत्रण। पहले क्या होता था, बहुत बड़ी जनसंख्या का हिस्सा अकाल की चपेट में आके एक्सपायर हो जाता था। अब क्या है, अब अकालों पर नियंत्रण पाया जा चुका है, जिसके कारण जो एक्सपायर होने वाले जो पहले व्यक्ति थे अब वो जी जाते हैं। इसी के साथ साथ स्त्रियों में शिक्षा का प्रसार, स्त्रियों में शिक्षा का प्रसार में हम कह सकते हैं कि आज के टाइम में जो स्त्रियां हैं वो एजुकेटेड हो रही है, जिसके कारण वो अपने खाने पीने के ऊपर ध्यान देती है, जिससे पहले जो एक मतलब मिनिमम आयु थी जो जीवन की, जब आज़ादी के आसपास वो थर्टी टू या थर्टी थ्री के आसपास थी, आज के टाइम में वो सिक्सटी फाइव से लेके सिक्सटी एट के आसपास भारत में है। तो it means ये समय के साथ साथ एजुकेशन के साथ साथ प्रति व्यक्ति जो जीवन एक न्यूनतम जीवन है उनका वो अड़सठ साल के आसपास है, परंतु आज़ादी के समय ये थर्टी टू या थर्टी थ्री के आसपास एक, एक व्यक्ति की उम्र होती थी।
भाई इतनी उम्र आज के समय में क्यों है, एक सामान्य इंसान की इतनी एवरेज उम्र क्यों होती है? क्योंकि भाई हमारे पास महामारियों पर नियंत्रण नियंत्रण पाने के उपाय हैं, चिकित्सा सुविधाएं हैं, अकाल पर नियंत्रण पाने के उपाय हैं, एजुकेशन है, प्लस संतुलित आहार है। पहले क्या होता था, पहले आहार में कमी होती थी क्योंकि इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुई थी। आज के टाइम में आहार भी अच्छा है। इसी के साथ साथ जागरूकता, पहले क्या होता था, जैसे एग्जाम्पल के लिए किसी को सांप ने काट लिया तो भाई कोई भी झोला छाप व्यक्ति या फिर बाबा के पास चला जाता था और या फिर झाड़ फूक कर देता था। उस टाइम पे डॉक्टर और इतना इलाज नहीं हो पाता था। परंतु आज के टाइम पे क्या है, लोग जागरूक हैं। अगर किसी को कोई भी बीमारी हो जाती है तो वो उससे संबंधित इलाज करवाने के लिए हॉस्पिटल या फिर जो उनके नियर एमसीडी के हॉस्पिटल है या फिर जो स्टेट के हॉस्पिटल है या फिर जो सेंट्रल के हॉस्पिटल है, वहाँ पे जाके उपचार करा लेते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पे क्या है, अगले पॉइंट पे आओ, जनसंख्या एवं आर्थिक विकास। जी हाँ, जनसंख्या अधिक होने के क्या फ़ायदे हैं और जनसंख्या अधिक होने के क्या नुकसान हैं, इस पे चर्चा करते हैं। अगर हम फ़ायदे की बात करते हैं तो सबसे पहला फ़ायदा है कि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग। अगर अधिक जनसंख्या होएगी तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग किया जा सकता है। उदाहरण के लिए अगर एक किसान के पास पास 20 एकड़ या 20 मतलब एकड़ उस पे ज़मीन है और उसके केवल एक ही पुत्र है, तो वो उस 20 एकड़ ज़मीन को जब वो जोतने की कोशिश करता है तो ज़्यादा से ज़्यादा मान लो भाई दो से तीन एकड़ या पाँच एकड़ ही ज़मीन को जोत पाएगा। अगर उस पर पुत्र और भी होते या फिर पुत्र या फिर पुत्रियाँ होती तो वो पूरे के पूरे बीस एकड़ को जोतने की कोशिश करता। यहाँ पे इन शॉर्ट ये बोला हुआ है कि अगर हमारे पे जनसंख्या होती है तो जनसंख्या का सबसे पहला फ़ायदा क्या है कि जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं उनको हम अच्छी तरह उपयोग कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है, बाजार का बड़ा आकार। इसमें ये बोला हुआ है कि भाई अगर जनसंख्या ज़्यादा है तो उसका एक फ़ायदा है कि उस उस देश की मार्केट भी ज़्यादा होएगी और बाज़ार भी बहुत बड़ा होएगा। यहाँ पे अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत का जो मार्केट है वो बहुत बड़ी है, इसलिए आज मल्टीनेशनल कंपनियाँ भारत में आती है ताकि वो अपनी वस्तुओं को बेच सके। और भारत का बाज़ार इतना बड़ा बाज़ार है, इस बड़े बाज़ार के कारण ही यहाँ पे लोगों के पास अब ऑप्शन आते हैं कि भाई हम ये भी चुन सकते हैं, ये भी चुन सकते हैं, ये भी चुन सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए फ़ोन ही है, अगर आप अगर मार्केट अगर बड़ी होती है तो वस्तुओं का उत्पादन भी उसी स्तर से होता है और लोगों के पास ऑप्शन आ जाते हैं, उनके पास।
मतलब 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 चयन आ जाता है कि भाई या तो ये, या तो ये, या तो ये, कोई भी चीज़। इससे क्या होता है, वो वस्तुओं की कीमतें कम हो जाती है जब ऑप्शन आता है तो। अगला पॉइंट क्या है, श्रम विभाजन। श्रम विभाजन या विशिष्टीकरण, इसमें क्या होता है, अगर जनसंख्या ज़्यादा है तो श्रम विभाजन देखने को मिलता है। गांव में क्या होता है भाई, ज़्यादातर व्यक्ति खेती ही करते हैं, लेकिन अगर जनसंख्या ज़्यादा है तो कोई डॉक्टर होगा, कोई इंजीनियर होएगा, कोई वकील बनेगा, कोई पुलिस में मतलब जाएगा, कोई गवर्नमेंट जॉब में जाएगा, कोई कुछ बनेगा, कोई कुछ बनेगा। अगर जनसंख्या ही कम है, जैसे कि गांवों में होता है, तो वहाँ पे होगा क्या, वो ज़्यादातर कृषि कार्य में ही कार्य करेगी। जनसंख्या ज़्यादा होने से क्या होगा कि भिन्न भिन्न प्रकार के व्यवसाय तथा उद्योग धंधों की स्थापना होएगी। इसके साथ साथ क्या है, बेहतर सुरक्षा। जनसंख्या ज़्यादा होएगी तो बेहतर सुरक्षा भी होएगी। फौज में, मिलिट्री में या जो भी पुलिस कर्मी होती हैं उनमें देश की सुरक्षा के लिए जो जो सैनिक या जो आर्मी होते हैं वो भी ज़्यादा होएगी। अगर उनकी संख्या ज़्यादा है तो देश देश भी सुरक्षित रह पाएगा। अगला पॉइंट है जनसंख्या एवं आर्थिक विकास के अवगुण, कि भाई जनसंख्या किस प्रकार से आर्थिक विकास के लिए हानिकारक है। सबसे पहला पॉइंट है पूंजी निर्माण की धीमी गति। इसमें यह बताया गया है पूंजी निर्माण होता है कि अगर जनसंख्या अधिक हुई होती है किसी भी मुल्क की, तो उस देश में जो इन्वेस्टमेंट होता है ना वो काफ़ी धीमा होता है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट नहीं होगा उस देश में, क्योंकि उस देश के पास इतनी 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 पूंजी नहीं हो पाती, इतना पैसा नहीं हो पाता कि वहाँ पे वो इन्वेस्टमेंट कर सके। इसीलिए यहाँ कहा जा सकता है कि भाई अगर जनसंख्या ज़्यादा होती है तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना थोड़ी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। सेकंड पॉइंट है जनसंख्या खाद्य समस्या। अगर जनसंख्या ज़्यादा होती है, भाई सिंपल सी बात है, अगर आपके घर में मान लो एक हफ्ते का राशन है और आप पांच आपके परिवार में सदस्य हैं, ठीक है, तो कोई आपके परिवार में कोई भी मेहमान आ जाता है, दस आदमी एक साथ अगर आ जाते हैं तो आपके वो राशन पे इफ़ेक्ट पड़ता है। इसी प्रकार से अगर भाई भूमि का क्षेत्र तो सीमित है, उस पे एग्रीकल्चर तो सीमित होता है, अगर हम जनसंख्या बढ़ाए जा रहे हैं बढ़ाए जा रहे हैं तो उस जनसंख्या को रहने के लिए जगह तो चाहिएगी, फैक्ट्रियां भी तो चाहिएगी। अगर हम एग्रीकल्चर का हिस्सा कम कर रहे हैं तो क्या होगा, खाद्यान्न समस्या होएगी, जो कि आज पूरा विश्व खाद्यान्न समस्या से जूझ रहा है। तो जनसंख्या अधिक होने से खाद्यान्न की समस्या होएगी, खाने पीने की समस्या होएगी, क्योंकि भूमि भी एक एक सीमित मात्रा में ही वस्तुओं का उत्पादन कर सकती है। इसके साथ साथ है बेरोजगारी का दबाव। भाई जनसंख्या आएगी तो बेरोजगारी तो आनी आनी है, क्योंकि बेरोजगारी आएगी तो और सब चीज़ों और सब चीज़ों पे भी इफ़ेक्ट होएगा। तो हम कह सकते हैं कि जनसंख्या का एक और अवगुण क्या है कि बेरोजगारी देखने को मिलती है और बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके साथ साथ प्रति व्यक्ति आय का भी कम होना। अब जनसंख्या अगर अधिक होएगी तो प्रति व्यक्ति आय भी कम होएगी। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं इसके ऊपर वाला पॉइंट को बताता हूँ कि बेरोजगारी का दबाव, जैसे कि भारत में देखने को मिलता है, कोई एक सरकारी नौकरी के लिए भी एक पद भी खाली है तो उसके लिए हज़ारों फॉर्म फिल किए जाते हैं, जिसमें पढ़े लिखे लोग जो मान लो अगर किसी एक पोस्ट के लिए अगर ट्वेल्थ क्लास अनिवार्य है तो जो उसके लिए एप्लीकेशंस आएंगे ना, वो कम से कम M B A, M A या फिर मास्टर डिग्री, कुछ कुछ तो पी एच डी वाले बंदे भी उसको भरने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि क्योंकि रोजगार का अभाव है। इसी के साथ साथ प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय भी कम हो, होती है। भाई हर एक व्यक्ति ये ये मतलब चाहता है कि भाई मेरे पास जो भी व्यक्ति काम करता है वो कम सैलरी में काम कर सके। अगर कोई व्यक्ति दस हज़ार में काम करता है तो वो दूसरे व्यक्ति को ये बोलता है भाई अगर तू छः हज़ार में काम करेगा तब मैं तेरे को रख लूँगा, इसको मैं निकाल दूंगा। तो यह यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि लोगों में जब बेरोजगारी इतनी ज़्यादा हो जाती है तो वो कम सैलरी पे भी काम करने को तैयार हो जाते हैं, इसलिए यहाँ पे प्रति व्यक्ति आय भी काफ़ी कम हो जाती है। अगला पॉइंट तो आपको पता है निर्धनता, मतलब कि गरीबी। जनसंख्या कम सॉरी जनसंख्या अधिक होने से गरीबी काफ़ी बढ़ जाती है, क्योंकि जब यार प्रति व्यक्ति आय भी कम होएगी, बेरोजगारी अधिक होएगी तो निर्धनता तो अधिक होनी होनी है। इसके बाद है संसाधनों का घटिया गुणवत्ता, संसाधनों की घटिया गुणवत्ता, गुणवत्ता संसाधनों की है ये की में यहाँ पे आ जाता है। जैसे हमारे पास जो भी संसाधन है, सपोज करते हैं अगर हमारे पास जैसे भूमि है या फिर हमारे पास आयरन है या फिर कोई भी चीज़ है, अगर हम उस चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा लोगों के लिए करने की कोशिश करते हैं, जैसे सपोज एक एग्जांपल बताता हूँ, अगर आपके पास खाने का कोई भी सामान है और आपको वो सामान ज़्यादा लोगों में बांटना है, लेकिन वो कम लोगों तक का ही सामान है, तो आप क्या करोगे, उस सामान में पानी मिलाने की या और सब चीज़ें मिलाने की कोशिश करोगे, जिससे उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। जैसे अगर मैं बात करता हूँ, कोई भी अगर सब्जी होती है, सब्जी अगर मान लो पाँच बंदों की सब्जी है और अगर उसको दस बंदों के लिए खिलाने की कोशिश करते हैं तो उस किसी भी सब्जी में पानी डालते हैं तो उसका जो स्वाद होता है और जो उसमें मतलब चीज़ें होती हैं, उसकी सब्जी की गुणवत्ता भी ख़राब हो जाती है। इसलिए यहाँ पे ये बोला हुआ है अगर संसाधनों की जो जो भी गुणवत्ता होएगी वो ख़राब हो हो जाएगी।
अगला यहाँ पे पॉइंट बताया गया है, वस्त्रों और आवासों में कमी आएगी। जैसे अगर जनसंख्या वृद्धि होती है तो वस्त्र की जो क्वालिटी होती है वो काफ़ी कम हो जाएगी और आवास आवास भी कम हो जाएगी। मतलब यहाँ पे ये बोला हुआ है भाई इतनी ज़्यादा जनसंख्या के लिए हमारे पास वस्त्रों की कमी हो जाएगी और आवास की भी कमी हो जाएगी। इसलिए आपने देखा होगा कि दिल्ली, यूपी, हरियाणा में इतनी जनसंख्या होने पर भी लोग एक एक रूम में पांच पांच लोग एक साथ रहने पे मजबूर हो जाते हैं। इसके साथ साथ उसके साथ साथ जो बीमारियां होती है वो अलग से। इसके से इसी के साथ साथ है कृषि का न्यू न्यून उत्पादकता। इसमें बताने की कोशिश की गई है कि भाई जनसंख्या अधिक होने से कृषि की उत्पादन क्षमता पे भी इफेक्ट आता है, अकाल पड़ने अकाल बार बार पड़ पड़ते जाते हैं। इसके बाद है स्वास्थ्य शिक्षा का अल्प विकास। अगर जनसंख्या अधिक है तो स्कूलों की संख्या इतनी अधिक नहीं हो पाती जितनी कि जनसंख्या वृद्धि हो रही है। तो जब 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 शिक्षा नहीं मिलेगी, जब स्वास्थ्य सेवाएं अच्छी नहीं मिलेगी तो उसका इफेक्ट आर्थिक विकास पे पड़ना ही पड़ना है। इन सभी कारणों से आर्थिक विकास धीमा हो जाता है, अर्थात ना के बराबर हो जाता है। और इन सभी कारणों से जनसंख्या के जो भी गुण या उनकी विशेषता है वो ये है। अगर आपने हमारे चैनल को shauryaclasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं, बस ये ख़त्म होने वाला है, एक ही पेज है। भारत में जनसंख्या को नियंत्रण करने के क्या-क्या उपाय किए गए हैं भारत के लोगों के द्वारा और भारत की सरकार के द्वारा। भाई जनसंख्या नियंत्रण करने के या फिर समाधान के उनके कुछ उपाय। सबसे पहले देरी से विवाह, इसमें ये बताया गया है जो लड़कियों की उम्र है वो 18 साल है और जो लड़कों की उम्र है वो 21 साल है। शायद अब एक नया कानून पास हो गया है जिसमें ये बताया गया है कि जो लड़कियों की उम्र भी 21 साल कर दी गई है, ताकि देरी से अगर विवाह होगा तो बच्चे भी देरी से ही पैदा होएंगे। अगर आप 12 साल की उम्र में शादी कर लेते हो तो फिर वही 14, 15, 16 साल तक मतलब बच्चे हो जाते हैं। तो इसीलिए जनसंख्या को नियंत्रण करने का सबसे पहला उपाय है देरी से विवाह करना। दूसरा है आत्म संयम। ये तो आपको पता होगा कि आत्म संयम होता क्या, आत्म संयम। अगला पॉइंट है शिक्षा का प्रसार। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर आप एजुकेटेड करोगे, उनको जागरूक करोगे तो वो जनसंख्या को कम करने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ साथ है स्वास्थ्य तथा सफाई। यहाँ पे ये बोला हुआ है कि हर एक व्यक्ति को स्वस्थ रहने का अधिकार है। जैसे आज के टाइम में देखा जा रहा है कि सभी व्यक्ति अपने स्वास्थ्य को लेके काफ़ी ज़्यादा जागरूक होते हैं। इसीलिए जैसे बॉलीवुड में अगर हम एक्ट्रेस की बात करें, जब उनकी शादी होती है तो वो अपने शरीर को मतलब ये कहा अब जाता है कि वो अपने शरीर को इतना ख़राब नहीं करना चाहती, इसीलिए वो एक ही बेबी या एक ही चाइल्ड को पैदा करने की कोशिश करती है। अगला पॉइंट है नागरिकरण। इसमें ये बोला मतलब अगला पॉइंट है है नगरीकरण। इसमें ये बताने की कोशिश की गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब शहरों की ओर अग्रसर हो रहे हैं और शहरों में क्या होता है, शहरों में एक जो फैमिली होती है वो जॉइंट फैमिली ना हो के इंडिविजुअल फैमिली होती है। इसीलिए जब लोग ज़्यादा से ज़्यादा अब नगरों में रह रहे हैं तो उनकी सोच में भी परिवर्तन हो रहा है। इसके बाद है सामाजिक सुरक्षा। सामाजिक सुरक्षा एक ऐसा विषय है कि पहले के ज़माने में क्या होता था कि भाई हर एक परिवार ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसलिए पैदा करता था कि उनका उनका यह मानना था। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे समझ सकते हैं, जैसे एक पिता के पांच पुत्र हैं तो उनका ये मानना था, था कि जब भी जब पिता अगर बूढ़ा होता है तो पांच में से कोई एक व्यक्ति तो ऐसा हो, हो होता है कि जो भाई पिता को और माता को संभाल सके बुढ़ापे में। यहाँ पे सामाजिक सुरक्षा का अर्थ ये है कि अगर सरकार जो ओल्ड एज होम है उन पे या फिर जो भी बुजुर्ग है, अगर उनकी मतलब एज होने पर उनको अगर सामाजिक सुरक्षा अगर प्रोवाइड करे तो वो अपनी इस अभिलाषा को अभी अपनी इस अभिलाषा को पूरा करने के लिए कम बच्चे करने की कोशिश करेगी। अगला पॉइंट है परिवार नियोजन। परिवार नियोजन का अर्थ है, है कि भाई सिर्फ सिर्फ पुरुष के चाहने से ही बच्चा ना पैदा किया जाए, बल्कि महिलाओं की भी उसमें रजामंदी होनी चाहिए। अर्थात बच्चे को तभी पैदा किया जाए जब जब स्त्री और पुरुष दोनों की ही रजामंदी हो और दोनों का ही ये हो कि हाँ भाई अब उनको एक चाइल्ड की आवश्यकता है। इसके बाद है छोटा परिवार। छोटे परिवार में ये बताया गया है कि आज का आज के के समय में देखा गया है कि भाई छोटे परिवार मतलब ज़्यादा अच्छे होते हैं, क्योंकि जॉइंट फैमिली में क्या होता है यार, आजकल फाइटें इतनी होती है आपस में, बेटे की बे, बेटे की बाप से नहीं बनती, भाई की भाई से नहीं बनती, इसलिए वो जॉइंट फैमिली हट के सभी छोटे छोटे परिवारों में आ रहे हैं। इसी के साथ हैं यार एक चीज़ तो आप भूल ही गए, हाँ चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो, shauryaclasses.
लाइक भी तो कर दो यार। इसी के साथ साथ सरकार ने क्या किया है भाई, सरकार ने राष्ट्रीय जनसंख्या नीति एक बनाई है जो कि 16 अप्रैल 1976 को इस नीति की घोषणा की गई थी। इस नीति का उद्देश्य था उस टाइम पे भारत में पैंतीस हजार जन्म दर की एक रेट थी, अर्थात एक वर्ष में या एक निश्चित समय में अगर पैंतीस हजार बच्चे पैदा हो रहे हैं ना, तो उस जन्म दर को पैंतीस हजार से, से कम करके पच्चीस हजार करना था। जैसे सपोज करो एक महीने में अगर पैंतीस हज़ार बच्चे पैदा हो रहे हैं तो सरकार का यह नीति थी, यह उद्देश्य था कि इसको पैंतीस हज़ार ना करके पच्चीस हज़ार तक सीमित करना होगा। ठीक है, इसके साथ साथ भाई आज के टाइम में गर्भ निरोधक मतलब आई पिल्स भी आ रही हैं, गोलियां भी आ रही हैं, ये आपको काफ़ी अच्छी तरह पता है इनके बारे में। अगला पॉइंट है विवाह की आयु 18 और 21 वर्ष कर दी गई है स्त्रियों की, ताकि वो जल्दी शादी ना कर पाए। एक और पॉइंट है विवाह पंजीकरण। विवाह पंजीकरण में ये है कि अगर कोई स्त्री पुरुष विवाह करता है तो उसको सरकारी रूप से एक सर्टिफिकेट या फिर उनको मान्यता प्राप्त करवाना होता है, जिससे क्या होते हैं ये जो जैसे आजकल जो होता है कि भाई कि बिना किसी को बताए विवाह कर लेते हैं तो संतान उत्पन्न हो जाती है। अगर आप चाहो तो ये पॉइंट उतार सकते हो, अन्यथा मत उतारो। अगला पॉइंट है चेतना जगाना। चेतना जगाने का अर्थ है यहाँ पे कि भाई किसी मतलब उनको अवेयर करना, किसी भी बात के लिए उनको अवेयर कि भाई अगर ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन होएगी तो हमारे लिए, हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए कोई संसाधन नहीं बच पाएगा, हमारे लिए भी नहीं बच पाएगा, इससे काफ़ी ज़्यादा समस्या देश को झेलनी पड़ सकती है। तो अवेयरनेस फैलाना, ज़्यादा जनसंख्या ना हो इसके लिए। इसके बाद है नसबंदी पर। आज के टाइम में सरकार ने क्या करा हुआ है कि अगर कोई भी व्यक्ति नसबंदी करवाता है, कोई भी पुरुष, तो उसको कुछ मौद्रिक राशि दे दी जाती है। जी हाँ, जब भी कोई स्त्री या पुरुष हॉस्पिटल में जाते हैं और अगर कोई स्त्री, कोई महिला अगर बेबी को जन्म देती है तो वहाँ के सरकारी हॉस्पिटल में उनसे पूछा या उनसे जाता है कि आपकी नसबंदी करनी है या फिर नहीं करनी। इसके बाद अगला पॉइंट है निगम करों में छूट। अगर कोई भी व्यक्ति जनसंख्या नियंत्रण करने के, के लिए सरकार की हेल्प करता है तो उसको निगम कर, जैसे एमसीडी टैक्स या पंचायत का जो भी टैक्स होता है उसमें उसको छूट दी जाती है। इसी के साथ साथ है परिवार नियोजना। ये मैं आपको बता चुका हूँ कि परिवार नियोजन होता क्या है। यहाँ पे एक, एक शब्द और है जो कि आपको देखना चाहिए और पढ़ना भी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, यूं ही नहीं लोगों ने समस्याओं से शिकस्त खाई है। हाँ जी, यूं ही नहीं लोगों ने समस्याओं से शिकस्त खाई है। शिकस्त मतलब आपको पता है होती क्या है।
लड़के की चाहत में भी लोगों ने खूब आबादी बढ़ाई है। तो मैं यहाँ से सभी से अपील करता हूँ कि जनसंख्या को थोड़ा कंट्रोल कीजिए। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को उन अपने फ्रेंडों तक पहुँचाइए जो कि BA Prog economics के 5th semester थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं। अब आप किस सब्जेक्ट के ऊपर और कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं चाहते हैं उसके लिए हमें कमेंट कीजिए, और वीडियो अच्छा लगा या फिर कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताइए। जय हिंद, जय भारत।